सो गाइस, अगर आप लोग Oppo F21s Pro use कर रहे हैं और यह डिवाइस में अगर आप लोगों को वॉल्यूम बटन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। अब वॉल्यूम बटन्स की प्रॉब्लम कैसे आप लोग फिक्स करेंगे, ठीक है। देखिए, अधिकतर केसेस में क्या हो सकता है कि प्रॉब्लम हार्डवेयर की होगी। अब अगर वॉल्यूम बटन ही ख़राब हो चुकी है तो जाहिर सी बात है उन्हें ठीक करने के लिए आप लोग को फ़ोन को सर्विस सेंटर या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ सकता है। अगर प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की होगी तो सिंपल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, देन थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें, देन आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा सेकंड वाला रीसेट ऑल सेटिंग्स। तो आप लोग अपने फ़ोन में जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट कर दें। इसमें क्या होगा, अगर कोई भी गलत एक्टिविटी की वजह से वॉल्यूम बटन्स में कोई भी प्रॉब्लम आ रही होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। इसमें आप लोगों का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आप लोगों को निश्चिंत रहना है। तो यह तरीका भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, प्रॉब्लम अगर हार्डवेयर की होगी तो एक अल्टरनेटिव तरीका है वॉल्यूम कम ज़्यादा करने का। सिंपल आप लोग सेटिंग्स में जाके साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे और आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे वॉल्यूम का सेक्शन, जिसमें आप लोग मीडिया का वॉल्यूम हो, रिंगटोन हो, नोटिफिकेशंस हो या फिर अलार्म हो, इसे आप लोग टच के माध्यम से भी एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, सो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.